Happy birthday to you.
बहुत बहुत बधाइयाँ, शुभकामनाएं आप सबके लिए। परमात्मा आपको खूब आगे तरक्की दे, आप हमेशा स्वस्थ रहें। Wish you a very happy birthday and wish you a very happy marriage anniversary. खूब तरक्की करिए आप। आशीर्वाद मेरी तरफ से, मोहब्बत भी मेरी तरफ से, सब कुछ आपका है, सब कुछ आपका है। तो आपको पता है हम इसमें क्या-क्या बताते हैं। अगर आप विद्यार्थी हैं तो शिक्षा कैसी चलेगी, व्यापारी हैं व्यापार कैसा चलेगा, जॉब करते हैं प्राइवेट या सरकारी तो वो कैसा रहेगा, शादीशुदा जीवन कैसा रहेगा, अच्छा करने के लिए उपाय बताएंगे। और आज अगर आपका बर्थडे है 3 मई को, तो पूरा वर्ष ओवरऑल कैसा जाएगा, बीमारियां कौन सी आपको परेशान करेंगे, सारी जानकारियां हम आप तक पहुंचाएंगे। चलिए शुरुआत पहले विद्यार्थियों से ही कर देते हैं। विद्यार्थी वर्ग के लिए समय बहुत अनुकूल कहा जा सकता है। मेष लग्न का सूर्योदय, बुध की दशा, खूब मन लगाकर पढ़ेंगे आप। शिक्षा के हर एक रुकावट दूर हो जाएंगे। जून, जुलाई, अगस्त मन लगाकर पढ़ेंगे। जो शिक्षा में अवरोध थे वो एकदम से आपसे दूर होंगे और बहुत स्ट्रांगली आप अध्ययन करेंगे। कोई मित्र आपके शिक्षा में बहुत अच्छे से मदद करेगा। सितंबर के बाद जब शनि मार्गी होंगे तो आपकी पढ़ाई और अच्छी निखर जाएगी। लव लाइफ और आर्थिक दिक्कतों के कारण जो शिक्षा प्रभावित हो रही थी वो भी शुभता में बदल जाएगी। वक्त बहुत अच्छा बीतेगा, धन बहुत अच्छा कमाएंगे। व्यापार, ये समझ के चलिएगा कि अगर आज आपका जन्मदिन है तो इस वर्ष आप व्यापार के लिए नई इतिहास रचने जा रहे हैं। किसी भी क्षेत्र का व्यापार आपका क्यों ना हो, हर एक रुकावट से आप बाहर निकलेंगे और पैसा छक के आएगा आपके पास। व्यापार बाहर फैलाना चाहते होंगे अगर विदेशों में, वो भी कर सकते हैं, उसमें भी दिक्कत नहीं आएगी।
बट मेरे मित्रों, पार्टनरशिप आपकी टूट सकती है। और हाँ, जुलाई से सितंबर, खास तौर पे अगस्त सितंबर, बड़ा रिस्क अवॉइड करिएगा। नौकरी गवर्नमेंट जॉब में है, 110% प्रमोशन हो के रहेगा। आउट ऑफ टर्न प्रमोशन भी हो सकता है और अगर ट्रांसफ़र के लिए सोचे थे तो कुटुंब के करीब पहुंच सकते हैं। यह भी गुड न्यूज़ आज 3 मई को पैदा हुए लोगों को हम देने हैं। दाम्पत्य जीवन, मैरिड लाइफ आपकी प्रभावित होगी। मैरिड लाइफ में कुछ न कुछ दिक्कत आ सकती है। हो सकता है कि मैरिड लाइफ में सेपरेशन तक की नौबत आ जाए, तो बहुत सावधान करना चाहूँगा, बहुत बचाना चाहूँगा आपको। अपने रिश्ते को संजोना सीख लीजिएगा और संजो लीजिएगा, कहीं ऐसा ना हो कि दिक्कत कुछ ज़्यादा ही बढ़ जाए। कुछ बाहरी लोगों का हस्तक्षेप आपके दाम्पत्य जीवन को छिन्न भिन्न कर रहा है। पति या पत्नी का आकर्षण कहीं इधर उधर भी संभव दिखाई दे रहा है, क्योंकि बुध की दशा है, बुध नीच का है और बुध आपके मतलब वर्ष कुंडली में सप्तम से द्वादशेश है, तो इस वजह से ये स्थिति ठीक नहीं है। प्रेम संबंधों के मामले में शादी आपकी हो सकती है अगर अभी नया नया प्यार हुआ है, आप 3 मई को अगर पैदा हुए हैं तो बहुत सावधान रहिएगा और अच्छे से अपने दाम्पत्य जीवन को आगे लेके चलिएगा। अब समझिए आप बीमारियां, बीमारियों के मामले में ये स्थिति बहुत अच्छी नहीं कही जाएगी जो अभी चल रही है। ब्रेन और न्यूरो की प्रॉब्लम परेशान कर सकती है अगर पहले से आप पीड़ित हैं। अगर स्किन डिसीज भी आपको परेशान किया है तो उससे भी आपको समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है। तो बहुत सावधानी के साथ अपने आप को संभालिएगा और जितना कोशिश कर सकते हैं कोशिश करिएगा अपने दाम्पत्य जीवन को सुचारू ढंग से चलाते हुए बीमारियों से बचने की। तो खान पान पर नियंत्रण जितना रख सकते हैं रखिए आप। आपके लिए उपाय है, लाल वस्त्र किसी बच्चे को उपहार दे दीजिएगा। 3 नीम के पौधे किसी सार्वजनिक जगह पर लगा दीजिएगा। जो बच्चे हैं अभी छोटे हैं, जो 3 मई को पैदा हुए हैं, उनका उपाय उनके माता पिता कर सकते हैं। अब ऐसे लोग जिनकी आज 3 मई को शादी की सालगिरह है, उपाय नोट करें जिससे आपका दाम्पत्य जीवन बहुत अच्छा चले। ये रहा आपके सामने, किसी जरूरतमंद बच्चे को पाठ्य पुस्तक का उपहार दें और 3 जरूरतमंदों को खाना खिला दें।
बस इतना करिए। आपके किसी भी मित्र की अगर आज शादी की सालगिरह है या आपकी, आपके किसी मित्र की आज बर्थ एनिवर्सरी है तो आप उसे ये वीडियो जरूर शेयर करिएगा एक उपहार के रूप में, उसे भी अच्छा लगेगा और जीवन को सही ढंग से आगे लेके चलने में मदद मिलेगी। फिलहाल अनुमति दीजिएगा। नमस्कार, श्री राधे। हमें अपना प्यार देने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिए, आप जो अलार्म बटन है उसको आप दबाइए और जितना हो सके वीडियो को शेयर करना ना भूलिएगा।